गति सौ शब्द प्रति मिनट। डिक्टेशन शुरू होने में समय शेष है पाँच सेकंड। Ready start. Maharashtra के राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी अपने एक बयान को लेकर फिर से विवादों में हैं। उन्होंने देश की वित्तीय राजधानी के मुंबई के दर्जे और यहां रहने वाले गुजराती और राजस्थानी समुदायों के बारे में पिछले दिनों जो कुछ कहा, उस पर विपक्षी दल हमलावर हैं और सत्तारूढ़ दल उससे किनारा कर रहे हैं। हालांकि बाद में कोश्यारी ने इस बयान पर स्पष्टीकरण जारी किया, कहा कि उनका इरादा किसी समुदाय की भावनाओं को चोट पहुंचाने का नहीं था। लेकिन इस स्पष्टीकरण का कुछ खास मतलब नहीं बनता। यह समझे जाने की ज़रूरत है कि हर शहर और महानगर के विकसित होने की अपनी एक अलग और जटिल प्रक्रिया होती है। चेन्नई, कोलकाता, दिल्ली सब अलग अलग तरह से बसे और विकसित हुए। ठीक इसी तरह मुंबई की भी अपनी एक विशिष्ट प्रक्रिया रही। बम्बई स्टेट से गुजरात को अलग करके महाराष्ट्र राज्य बना, जिसका आधार मराठी भाषा को बनाया गया। इसके लिए संयुक्त महाराष्ट्र आंदोलन चला, जिसमें एक सौ छह लोगों की शहादत हुई। जाहिर है भाषा का मसला महाराष्ट्र और खासकर मुंबई के लिहाज से काफ़ी संवेदनशील है। इसके साथ ही यह भी याद रखने की ज़रूरत है कि मुंबई या शुरुआती दौर से बम्बई न केवल फिल्म इंडस्ट्री का केंद्र बल्कि देश का एक प्रमुख औद्योगिक शहर भी रहा है। स्वाभाविक ही देश के अलग अलग हिस्सों में लोग रोजी रोटी की तलाश में यहाँ आकर बसते रहे। इन सभी समुदायों का योगदान रहा है मुंबई को विकसित करने में। लेकिन इसी वजह से विभिन्न समुदायों के बीच आपसी रिश्तों का संतुलन भी इस विकास की एक ज़रूरी शर्त रहा है। ऐसे में जाने या अनजाने एक समुदाय को दूसरे समुदायों के बरक्स खड़ा करने वाले बयान न केवल रिश्तों के इस बारीक संतुलन को बिगाड़ सकते हैं, बल्कि इस महानगर, राज्य और देश के लिए भी नुकसानदेह साबित हो सकते हैं। फिर भी विभिन्न राजनीतिक दलों से जुड़े नेता चुनावी राजनीति की ज़रूरतों के अनुरूप कभी-कभी ऐसे बयान देते हैं, लेकिन राज्यपाल जैसे संवैधानिक पद पर बैठे व्यक्ति से ऐसे बयानों की अपेक्षा बिल्कुल नहीं की जाती। कोश्यारी का हालिया बयान दो वजहों से ज़्यादा गंभीर है। एक तो यह कि वह पिछले तीन वर्षों से महाराष्ट्र के राज्यपाल पद पर हैं। दूसरे, यह कोई पहला मौका नहीं है जब राज्यपाल कोश्यारी के बयान को लेकर विवाद हुआ हो। इससे पहले भी वह ऐसे बयान दे चुके हैं, जिन्हें राजनीति प्रेरित या महाराष्ट्र के लोगों की भावनाओं का अपमान बताया गया। ध्यान रहे, मुंबई हो या देश का कोई भी अन्य महानगर, वे पहले से ही तमाम बड़ी समस्याओं और चुनौतियों से घिरे हैं, जिनका इस बात से कोई लेना-देना नहीं है कि किस समुदाय ने उसके विकास में कितना कम या ज़्यादा योगदान किया। बेहतर होगा उन चुनौतियों से निपटने पर ध्यान दिया जाए। वर्तमान राजनीतिक तस्वीर पर नज़र दौड़ाएं तो बीजेपी और अन्य दलों के बीच मूलभूत अंतर दिखाई देगा। बाकी सभी दल या तो बीजेपी के विरुद्ध खीझ निकाल रहे हैं या केंद्रीय एजेंसियों की जांच या आपसी कलह से परेशान हैं। वहीं बीजेपी अपनी राजनीति और आगामी चुनावों को ध्यान में रखते हुए सुस्पष्ट दृष्टिकोण से तैयारियां कर रही है। बिहार की राजधानी पटना में बीजेपी के सभी सात मोर्चों की संयुक्त राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक इन्हीं तैयारियों की एक कड़ी मानी जाएगी।
इसमें पार्टी के मुख्य राजनीतिक रणनीतिकार अमित शाह, बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा और संगठन महासचिव बीएल संतोष सहित कई केंद्रीय पदाधिकारियों की उपस्थिति ने स्वाभाविक ही ध्यान खींचा। इस बैठक के उद्देश्य की दृष्टि से तीन बिंदु ध्यान देने योग्य है। पहला, बीजेपी की केंद्रीय टीम के अलावा जो सात मोर्चे हैं, युवा मोर्चा, किसान मोर्चा, महिला मोर्चा, पिछड़ा वर्ग मोर्चा, अनुसूचित जाति मोर्चा, अनुसूचित जनजाति मोर्चा और अल्पसंख्यक मोर्चा, उनके बीच सामंजस्य और एकता कायम की जाए। सारे मोर्चों की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की अलग अलग बैठक करने से इनका आपस में मेलजोल कम होता था, यानी पार्टी आगे ज़्यादा एकजुट होकर काम करेगी। दूसरा, पार्टी मुख्य पार्टी के बाद युवा मोर्चा को सर्वाधिक महत्व मिलता है। इस बैठक से सभी मोर्चे के सदस्यों को संदेश गया कि केंद्रीय नेतृत्व उन्हें समान महत्व देता है। तीसरा, किसी आयोजन के संख्या बल का कार्यकर्ताओं, समर्थकों पर मनोवैज्ञानिक प्रभाव पड़ता है। एक साथ इतनी बड़ी संख्या में नेताओं की उपस्थिति से निश्चित तौर पर इन संगठनों में आत्मविश्वास का संचार हुआ होगा। अक्सर राष्ट्रीय स्तर के बड़े आयोजन उन राज्यों में किए जाते हैं जहां जल्द चुनाव होने जा रहे हों। लोकसभा चुनाव 2024 में है, लेकिन बिहार विधानसभा चुनाव 2025 में होगा। बावजूद इसके वहां बैठक आयोजित की गई तो उसके ठोस कारण हैं। बिहार के बोचहां विधानसभा उपचुनाव में बीजेपी की बुरी पराजय राष्ट्रीय बहस का विषय बनी और केंद्रीय नेतृत्व की चिंता भी। पार्टी के प्रदेश नेतृत्व का मानना है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को लेकर जनता में नाराजगी है और इसका खामियाजा उसे भुगतना पड़ सकता है। सेना की भर्ती योजना अग्निपथ के खिलाफ प्रदर्शनों के दौरान बीजेपी नेताओं और कार्यालयों पर हुए हमले से यह आरोप लगा कि जेडीयू भी विरोधियों के साथ मिली हुई थी। इससे संदेश जा रहा था कि आने वाले समय में फिर नीतीश और बीजेपी अलग हो सकते हैं। ऐसे में स्पष्ट संदेश देना पार्टी के लिए आवश्यक था। बीजेपी का पूरा ध्यान इस समय 2024 लोकसभा चुनाव और उससे पहले होने वाले विधानसभा चुनावों में भारी विजय प्राप्त करने पर है। इसी दृष्टि से गृह मंत्री अमित शाह ने यह महत्वपूर्ण संदेश दिया कि बिहार में जेडीयू के साथ गठबंधन बना रहेगा और नेतृत्व नीतीश कुमार के हाथों में रहेगा। इसे विनम्रतापूर्ण संदेश पर गौर करते हुए ध्यान रखना चाहिए कि महाराष्ट्र में शिवसेना से अलग हुए गुट के साथ सरकार गठन के बाद यह पहली राष्ट्रीय बैठक थी। निश्चय ही बैठक में इसकी चर्चा हुई होगी। बीजेपी के साथ चुनाव लड़कर अलग हुए शिवसेना के लोगों ने सरकार में होने के बावजूद विद्रोह कर दिया और वापस लौट आए। आशय यह कि जो लोग जाएंगे उनके पास कोई चारा नहीं बचेगा, वे देर सवेर हमारे पास ही आएंगे। स्टॉप।